ये बात तो है कि बहत्तर घंटे का समय है और जो विद्यार्थी इसका ज़्यादा से ज़्यादा सदुपयोग करेगा वो ज़्यादा लाभ में भी रहेगा। दूसरी बात है कि पूरे साल जब आपने पढ़ाई की है तो आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें हैं, आप घबराएं नहीं बिल्कुल।
ऑलरेडी हैं। आपके पास तो बहुत स्टूडेंट्स आ रहे होंगे कि सर बचा लीजिए, क्या करें, तो क्या बोलते हैं उनको?
बस यही बोलते हैं कि देखिए अब दो तीन दिन का समय है, आपने पूरी पढ़ाई कर रखी है और वो जब आप परीक्षा भवन में जाएंगे तो वो आपके सामने निकल के आ जाएगा। आप परेशान मत होइए, घबराहट घबराहट मत हावी होने दें।
पहला मंत्र।
परीक्षा भवन में समय पूर्व पहुँचे, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही अच्छे से देखें और किसी प्रश्न में यदि ज़्यादा समय लग रहा है तो उसको स्किप करके आगे बढ़ें।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, बस अब बहत्तर घंटे बचे हैं। बीपीएससी वाले बच्चे जो हैं वो तैयार तो हो ही चुके होंगे क्योंकि एक बार पहले तैयारी कर चुके थे। हमारे साथ डॉक्टर कृष्णा सर हैं। आप भी टेंशन में होंगे कि बच्चों के लिए बस बहत्तर घंटे बचे हैं, यानी तीन दिन।
हाँ बिल्कुल, जितने भी विद्यार्थी हमारे यहाँ से सम्मिलित हो रहे हैं और बिहार के बाकी विद्यार्थियों के संदर्भ में ये बात तो है कि बहत्तर घंटे का समय है और जो विद्यार्थी इसका ज़्यादा से ज़्यादा सदुपयोग करेगा वो ज़्यादा लाभ में भी रहेगा। मेरी इस संदर्भ में विद्यार्थियों को कुछ छोटे छोटे सजेशंस हैं। अगर जो
सक्सेस मंत्र क्या है, इन तीन दिनों में क्या करना चाहिए उनको?
आ, मेरे ख्याल से सबसे बड़ी बात जो है अभी विद्यार्थियों के मन में क्या चलता है कि उनके दिमाग में ये चलता है मेरा ये छूट गया, मेरा वो रह गया, मेरा इसका रिवीजन नहीं हुआ, और इससे वो बड़े परेशान होते हैं, घबराहट में रहते हैं, लगता है परीक्षा में क्या होगा भगवान जाने। तो मेरा ऐसा तमाम ऐसी स्थिति करीब करीब विद्यार्थियों में होती है, ऑलमोस्ट सभी में होती है जो भी तैयारी कर रहे हैं।
ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट
तो मेरा उन सभी को ये सजेशन है कि भाई आपने पूरे साल बहुत ही अच्छे से तैयारी की है और अंतिम परीक्षा के अंतिम दिन तक सारे टॉपिकों को एक साथ रिवाइज करके आपके अनुकूल, आपकी संतुष्टि के अनुकूल परीक्षा भवन में जाना संभव नहीं है।
नहीं,
दूसरी बात है कि पूरे साल जब आपने पढ़ाई की है तो आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें हैं, आप घबराएं नहीं बिल्कुल, सारी चीज़ें ऑलरेडी हैं, आप बिल्कुल घबराएं मत, चूँकि घबराने से परेशानी है।
ऑलरेडी है।
आप जितने ज़्यादा एंजाइटी के शिकार होंगे उतना ही परेशानी होगा, परीक्षा भवन में सिली मिस्टेक्स होने की संभावना बढ़ेगी।
लेकिन ये आप भी जानते हैं कि कितना भी आप बोल लें, हम बोल लें, लोग बोल लें, डर तो लगता है जब हाथ में कलम आता है तो क्या रे यार।
डर तो लगता है, बट उसको हम लोगों को करेक्ट कराना है। हमारी यही जिम्मेवारी है कि हम उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करें, उनको करेक्ट करा सके।
जी,
तो मेरे विद्यार्थियों से ये सलाह है कि भाई आप पढ़ चुके जितना पढ़ना था, दो से ढाई दिन का ये समय है। इस दो दिन में मेरा तो सलाह हमेशा इस तरीके से लास्ट समय में ये होता है कि जो आपने पहले पढ़ा है उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करिए, वो भी एकदम शांति से, कूल माइंड से, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी से नहीं, बहुत बड़ा टारगेट फिक्स करके नहीं, बल्कि जितना हो सकता है उस स्तर पर अब चलें कि जितना कर सकते हैं आराम से।
कुछ छूट गया मतलब रिवाइज करने के लिए तो
हाँ हाँ, मान लिया जाए कि कुछ छूट गया रिवाइज करने के लिए और उनको ऐसा लगता है कि भाई उसको हम एक दिन में रिवाइज कर सकते हैं, तो बिल्कुल उसको करना चाहिए। या फिर ऐसी भी स्थिति हो कि कोई टॉपिक उन्होंने पढ़ा ही नहीं है और उनको लग रहा हो कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और दो तीन घंटे में उस टॉपिक को किया जा सकता है, चार घंटे में किया जा सकता है, तो ज़रूर वैसी चीज़ों को करें। लेकिन कोई बहुत बड़ा टारगेट इस दो दिन में फिक्स ना कर लें जिससे कि उनकी पूरी रूटीन खराब हो और नहीं होने पर घबराहट हावी हो जाए। तो इसलिए मेरा विद्यार्थियों से यही सजेशन है कि जितना होता है ये दो दिन में उतना कीजिए, बहुत ज़्यादा तनाव लेकर अब मत कीजिए।
बहुत लोग सोना भूल जाते हैं, बोलते हैं कि अरे दो घंटा कम सोएंगे तो ज़्यादा पढ़ लेंगे, ये गलत है, सही है?
रूटीन ऐसी स्थिति नहीं है, ऐसी स्थिति नहीं है। नहीं सोएंगे तो कहीं ना कहीं आपका मस्तिष्क जो है वो भारी रहेगा परीक्षा भवन में और वो आपसे सिली मिस्टेक्स कराएगा। आपने देखा होगा ऑब्जेक्टिव टाइप के जो भी परीक्षाएं होती हैं उसमें सिली मिस्टेक्स विद्यार्थी कुछ करते रहते हैं, तो उनसे हमें अब अपने आप को बचाना है और उसके लिए हमें चाहिए कि प्रॉपर नींद हमें मिल जाए। हम बल्कि आज से ही ये रूटीन वे में चलें कि समय से सो जाएं, समय से सुबह उठ जाएं और उसके बाद निर्धारित समय पर जब हमारा परीक्षा होने वाला है उस समय पर किताब पलट पलट कर देखें, ताकि हमारा कंसंट्रेशन लेवल उस समय वही काम करने के लिए एडजस्ट किया हुआ हो पहले से।
क्योंकि अब तो एक एक घंटा क्या पाँच पाँच मिनट भी इम्पोर्टेंट है,
पाँच पाँच मिनट इंपॉर्टेंट है और विद्यार्थियों को एकदम से जल्दबाजी रहती है। तो मेरा वही सजेशन है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को दोहराइए, कोई बहुत बड़ा टारगेट मत लीजिए। आप इस तरीके से अपने दिमाग को समझाइए कि देखिए अब कुछ बहुत बड़ी उलटफेर मैं नहीं कर सकता, जितनी तैयारी हमने कर ली है उसी में कुछ ब्रशअप कर सकता हूँ, उससे ज़्यादा कोई बहुत बड़े उलटफेर की स्थिति में आप हैं नहीं कि आप पूरे सब्जेक्ट को पूरे रिवाइज कर लें या फिर दो तीन टॉपिक जो पूरी तरह आपका छूटा हुआ है उसको पुनः पढ़ लें, ऐसी स्थिति में नहीं।
वही होगा। आपके पास तो बहुत स्टूडेंट्स आ रहे होंगे कि सर बचा लीजिए क्या करें, तो क्या बोलते हैं उनको?
बस यही बोलते हैं कि देखिए अब दो तीन दिन का समय है, आपने पूरी पढ़ाई कर रखी है और वो जब आप परीक्षा भवन में जाएंगे तो वो आपके सामने निकल के आ जाएगा, आप परेशान मत होइए। अब अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा शांतचित्त रखने की कोशिश कीजिए जिससे कि परीक्षा पर नकारात्मक प्रभाव ना पड़ सके। दूसरी बात है कि परीक्षा भवन में जैसे बहुत सारे विद्यार्थी हैं जिनके सेंटर्स दूसरे दूसरे शहरों में हैं, उन शहरों में वो कभी गए भी नहीं हों, तो ऐसी स्थिति में उनको चाहिए कि सेंटर का पता कर लें, जहां वो रुक रहे हैं वहां से उसकी दूरी कितनी है वो देख लें, ताकि सेंटर पर एक घंटा पहले पहुंच जाएं। ओ एम आर सीट जब उनको मिलता है और अपनी व्यक्तिगत जानकारियों को भरना हो तो बहुत ही सावधानीपूर्वक उन व्यक्तिगत जानकारियों को भरें, कोई गलती की गुंजाइश ना करें। फिर प्रश्नों को जब वो पढ़ते हैं तो प्रश्नों को पूरी तरह से पढ़ें, जल्दबाजी में नहीं कि आपने कोई प्रश्न शुरू किया पढ़ना लगता है ये तो हमको आता ही है और इसका आंसर ये है, खट से मार के निकल गए और बाद में लग रहा है बाद में आपने देखा तो लगा कि भाई इससे रिलेटेड कुछ और भी चीज़ें पूछी गई थी और हमने प्रश्न को गलत कर लिया, तो वहाँ फिर दिक्कत हो जाएगी, आपने प्रश्न गलत मार दिया।
तो वहाँ अटक जाते हैं लोग।
इसलिए पहले प्रश्न को पूरी तरह पढ़ें कि क्या पूछा गया है, उसके उपरांत उपरोक्त चार जो ऑप्शंस हैं उसको बढ़िया से पढ़ें कि ये चार ऑप्शन क्या बतला रहे हैं। तब फिर पांचवें ऑप्शन पर, बीपीएससी में एक पांचवां ऑप्शन यूनिक ऑप्शन है, उस ऑप्शन पर जाएं और तब इन पांचों ऑप्शन के आधार पर निर्णय करें कि अप्रोप्रिएट आंसर, सबसे सही आंसर कौन है, और तब उसको लगा कर निकले। समय का प्रबंधन बहुत ही आवश्यक है, ना बहुत जल्दबाजी में सॉल्व करें, ना ही बहुत धीरे-धीरे सॉल्व करें, जिससे कि लास्ट में उन्हें समय का कंस्ट्रेंट हो जाए। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि यदि किसी प्रश्न में ज़्यादा समय लग रहा है, कोई प्रश्न उलझा रहा है, उनको ज़्यादा समय ले रहा है, तो मेरी सलाह ये होगी कि वैसे प्रश्नों को स्किप करके आगे बढ़ें और पुनः जब आपके पास समय बचता है तो फिर आकर उसको सॉल्व करें। ऐसा ना हो कि वो आपका काफ़ी समय ले जाए और बाद में लास्ट के 25 क्वेश्चन में आपको जल्दबाजी में आंसर देना पड़े। तो इन इस तरह की जो छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं जिसको कि एक तरीके से कहिए एग्जामिनेशन मैनेजमेंट कह सकते हैं, तो उसको आप अच्छे से करें तो मुझे लगता है कि एग्जामिनेशन में आपका परफॉर्मेंस अच्छा होगा और सिली मिस्टेक्स की गुंजाइश कम हो जाएगी। ये अपने आप में बहुत अच्छी स्थिति होगी। और मेरा बिहार के जितने भी विद्यार्थी हैं जो bpsc ki taiyari कर रहे हैं और जो बीपीएससी की परीक्षा में अपीयर होने वाले हैं, मेरा उनसे संदेश है कि इन छोटी-छोटी चीज़ों को अपने जीवन में दो दिन उतारिए, वो आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगा। और उन सबों की भावी सफलता के लिए मैं ढेर सारी शुभकामनाएं दे रहा हूँ।
सबसे टॉप पे उनको क्या रखना है, क्योंकि हर चीज़ आपने बता दिया, सिली मिस्टेक्स नहीं करना है, और जो भी जो प्रॉपर नींद हो गया और जो भी चीज़ आप सिखाना चाहते हैं।
चार मंत्र अगर जो एक एक शब्द में कहूँ तो घबर घबराहट घबराहट मत हावी होने दें, परीक्षा भवन में समय पूर्व पहुंचे, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही अच्छे से देखें और किसी प्रश्न में यदि ज़्यादा समय लग रहा है तो उसको स्किप करके आगे बढ़ें और पुनः जब समय बचे तो उस प्रश्न को सॉल्व करें।
चार मंत्र, पहला मंत्र, चार मंत्र अगर याद हो गया और पालन कर लिए तो बेड़ा पार हो जाएगा,
आ बेड़ा पार तो देखिए उनकी तैयारी के आधार पर होगा, लेकिन ये जरूर है कि उनका परफॉर्मेंस बेटर होगा, बेटर।
परफॉर्मेंस बेटर होगा। कुछ कहना चाहेंगे कि नहीं, क्योंकि बस तीन दिन रह गए हैं, आप भी टेंशन में हैं थोड़ा सा। और ब...
बिल्कुल मैं भी टेंशन में हूँ क्योंकि मेरे विद्यार्थी सारे लोग सम्मिलित हो रहे हैं और मेरी ये इच्छा होती है, मेरी ये कामना होती है, हम साल भर इसी के लिए काम करते हैं कि हमारे विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सिलेक्शन पाएँ। तो निसंदेह अपनी विद्यार्थी अपने विद्यार्थियों को भी मैं यही सलाह दे रहा हूं कि इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखें और सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं कि वो अच्छे से अपने परीक्षा भवन में जाएं, इन चीज़ों का ध्यान रख के परीक्षा दें और सारी चीज़ें अगर जो अच्छी रही तो सफलता निसंदेह मिलेगी।
चलिए देखिए, डॉक्टर कृष्णा सर हमारे साथ मौजूद थे, साफ कह दिए जितने भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं उनको चार मंत्र याद करना है बस। अगर चार मंत्र याद हो गया और उसी पे चल दिए तो मुझे लग रहा है मार्क्स बहुत अच्छा आएगा। और कृष्णा सर क्या कुछ कहे हैं वो आपने सुनी लिया, तो अब कोई दिक्कत नहीं होगा।
नहीं, अब तो कुछ किया भी नहीं जा सकता।
अब किया भी नहीं जा सकता। तो बस जितना भी आप लोग पढ़े हैं उसी को थोड़ा सा रिवाइज करते रहना और क्या क्या करना है डॉक्टर कृष्णा सर हमारे साथ मौजूद थे, वो बता ही दिए। तो बस अब लग जाना है और क्या। तो बस Live Cities के साथ बने रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।